mohini ekadashi पर नहीं करने चाहिए ये काम। नहीं मिलती है भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष के ग्यारहवें दिन mohini ekadashi का पर्व मनाया जाता है, जो कि आने ही वाला है। इस दिन धन, वैभव और समृद्धि की प्राप्ति के भगवान विष्णु के साथ साथ मां लक्ष्मी की भी पूजा अर्चना की जाती है। mohini ekadashi पर कुछ कार्य ऐसे माने जाते हैं जिनको करना पूरी तरह से मनाई माना जाता है। आइए जानते हैं। हिंदू धर्म में mohini ekadashi का बहुत महत्व माना जाता है। प्रत्येक महीने में दो एकादशी तिथि पड़ती हैं, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को mohini ekadashi कहा जाता है। यह दिन भगवान विष्णु को समर्पित होता है। mohini ekadashi पर भगवान विष्णु के मोहिनी रूप की आराधना की जाती है। मान्यता है कि इस दिन पूर्ण श्रद्धा और भक्तिभाव के साथ भगवान लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से घर में माता लक्ष्मी का वास होता है। इस साल mohini ekadashi का पर्व 19 मई 2024 दिन रविवार को मनाया जाएगा। इस अवसर पर आइए जानते हैं कि mohini ekadashi के दिन कौन से कार्य बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। mohini ekadashi पर नहीं करने चाहिए ये काम। एकादशी के दिन तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि एकादशी के दिन मां तुलसी भी एकादशी का व्रत रखती हैं। जो भक्तजन एकादशी पर निर्जला उपवास रखते हैं, उन्हें इस दिन कुछ भी खाना या पीना नहीं चाहिए। एकादशी के दिन नहाने के लिए साबुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। भले ही आप एकादशी का उपवास नहीं करते हो, लेकिन एकादशी के दिन चावल या चावल से बनी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। एकादशी के दिन तामसिक चीजों जैसे मांसाहारी भोजन, शराब, लहसुन, प्याज आदि का सेवन भूलकर भी नहीं करना चाहिए। इस दिन शुद्ध और सात्विक भोजन ही करना चाहिए। एकादशी के दिन किसी के साथ भी लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए और न ही किसी के लिए अपशब्दों का प्रयोग करना चाहिए। एकादशी के दिन ज्यादा से ज्यादा समय पूजा पाठ और धार्मिक कार्यों में बिताना चाहिए। एकादशी के दिन भूलकर भी बड़े बुजुर्गों का अपमान नहीं करना चाहिए।